हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल grahany garden Vlogs में। और दोस्तों, आप लोगों को पता ही है कि हम लोग अभी फ़िलहाल भोपाल में थे और काफ़ी समय हो गया था, मतलब 10 से 12 दिन हो गए थे, हमें वहीं रुकना पड़ा। और उसके बाद में आज हम लोग आ रहे हैं वापस घर रिटर्न। और रिटर्न का मेरा ये ब्लॉग है, इसलिए आप ज़रूर से ज़रूर पूरा देखिए, क्योंकि बहुत कुछ आपको सीखने को भी मिलने वाला है। तो रिटर्न आने से पहले जो हमारे घर की व्यवस्था होती है, मतलब रख रखाव, वो भी हमें सबसे पहले कंप्लीट करना होता है, उसके बाद में ही घर से बाहर निकलना होता है। तो यहाँ पर मैं सारे जो चादर वगैरह है, कंबल वगैरह सारा पूरा अच्छे से सेट करके आ जाऊंगी। सेट करके नहीं, मतलब ऐसे इस तरीके से हमें सेट करके जाना है कि भाई जब भी हम लोग आए तो हमें व्यवस्थित मिले। तो इसीलिए मैं अभी सारा कुछ सामान एक जैसा संभाल कर रख रही हूँ, क्योंकि भले ही घर हमारा बंद रहता है लेकिन डस्टिंग तो हो ही जाती है। और फिर जब भी हम लोग आते हैं तो फिर हमें डस्टिंग करना ही पड़ता है। तो पहले ही थोड़ा सा व्यवस्थित करके रखो तो थोड़ा ऐसा लगता है कि भाई हम लोग रिटर्न घर वापस आए हैं। तो अभी तो खैर फ़िलहाल मुझे नहीं आना है, अ, अभी बस कुछ दिन के बाद में ही आऊँगी, मतलब कुछ दिन क्या कुछ महीना तो लग ही जाएंगे, क्योंकि अभी सारा काम ख़त्म होने के बाद में ही हम निकल रहे हैं घर, अ, मतलब यहाँ से और घर के लिए अपने, और जो पुराना घर है वहाँ पर, क्योंकि अभी जॉब भी है तो इसलिए हम लोग यहाँ पर भी ज़्यादा समय नहीं दे सकते हैं। तो अभी जो भी हमारी साफ़ सफाई थी लगभग वो पूरी हो ही चुकी है और आज हमें रिटर्न जाना है तो भी हमें काम करना ही है। तो इसीलिए आज थोड़ा सा मैं पूरा व्यवस्थित करके जाने वाली हूँ, जैसे झाड़ू पोछा कपड़े वगैरह सारा कुछ कंप्लीट कर दूँगी, क्योंकि आने के बाद में भी करना तो होता ही है, क्योंकि भले दो दिन के लिए घर हम क्यों ना छोड़कर जाए, लेकिन जब भी रिटर्न आते हैं तो भी हमें करना ही पड़ता है। मैं कुछ अपने पेड़ पौधे लेकर आई थी घर से, तो उन्हें अभी तो मैं डेली पानी दे ही देती थी शाम के समय में, लेकिन अब मुझे आज रिटर्न जाना है तो मैं अभी सुबह ही उन्हें पानी दे रही हूँ। और उसके बाद में देखते हैं कि कितने दिन तक हमारे पेड़ ऐसे ही रहते हैं, क्योंकि भाई जब तक के पेड़ हो या फिर छोटे बच्चे हो, जब तक के उनकी व्यवस्था सही तरीके से नहीं होती है वो ग्रोथ नहीं करते हैं। तो बस अभी पेड़ों पर भी मैं पानी दे रही हूँ, देख रही हूँ कि कहीं कोई पेड़ ख़राब तो नहीं हुआ है या इधर उधर झुका तो नहीं है। मार मतलब सारा चीज़ व्यवस्थित करके ही हमें आना है, वैसे नहीं आ सकते हैं। उसके बाद में बेटा तो रहता ही है, तो उसे बोलना पड़ता है कि बेटा पानी डाल देना पेड़ों पे, क्योंकि पेड़ हो या बच्चे हो बहुत मेहनत करना पड़ता है। और उसके बाद में मैं आ गई हूँ किचन में। किचन में भी कुछ मैंने सुबह के समय में नाश्ता बनाया था तो कुछ बर्तन थे और सारे बर्तन साफ़ करने के बाद में इसे ढक कर आऊँगी, क्योंकि हम लोग जब भी रिटर्न जाएंगे तो हमारे बर्तन थोड़ा सा व्यवस्थित भी रहना चाहिए। और वैसे भी बर्तन वगैरह हो या जो भी सामान हो हमारे घर में, कभी भी हमें खुला छोड़कर नहीं जाना चाहिए। क्या होता है कि अगर हम लोग खुला छोड़ देते हैं तो जैसे कीड़े हैं या फिर जैसे छिपकली है, चूहे वगैरह, ये सारा कुछ घूमते रहते हैं ना, तो कहीं हमारे बर्तन में ना आ जाए, इसलिए हमें सारी चीज़ें को ढक कर ही जाना चाहिए। क्योंकि उसके बाद में हमें नहीं पता होता है कि दो दिन लगते हैं, चार दिन लगते हैं या फिर हफ्ता लग जाता है। तो इसीलिए क्या है, घर में भी सारी चीज़ें ढक कर और व्यवस्थित करके ही जाना चाहिए। तो अभी मेरे थोड़े से ही बर्तन थे, वैसे ज़्यादा नहीं थे, क्योंकि सुबह के समय में मैंने नाश्ता ही बनाया था और हमें जल्दी भी निकलना था, इसलिए ज़्यादा कुछ टिफ़िन वगैरह मैंने तैयार नहीं किया है, क्योंकि खाना वगैरह इतने जल्दी तो बन भी नहीं पाता और हमें जल्दी सुबह निकलना था। तो सोचा कि रास्ते में ही कहीं खा लेंगे, क्योंकि इतने सुबह खिलाता भी नहीं है और लेकर जाओ तो पूरा खाना ठंडा हो जाता है, तो फिर खाने का मन भी नहीं करता है। और लगभग पाँच से छः घंटे का हमारा सफ़र है। तो सारी व्यवस्था करके मैं यहाँ पर निकल गई हूँ अपने घर के लिए वापस। तो ये देखिए, अभी हम लोग तो केवल गाड़ी में बैठे हैं और उसके बाद में लगभग दो घंटे तक हमें इसी तरीके से सफ़र करना है और उसके बाद में हम थोड़ा खाना वाना खाने के लिए यहाँ पर नीचे उतर जाएंगे। तो ये देखिए, हम लोग यहाँ नीचे उतर गए और यहाँ पर पड़ा हमें बहुत ही अच्छा सुंदर एक होटल और देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा था। बाहर से तो बहुत अच्छा लग रहा है, अंदर जाके नहीं पता है कि कैसा है, लेकिन चलिए अंदर का भी मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी कि किस प्रकार से है अंदर का भी। लेकिन सामने जो है ना गार्डन वगैरह और इस तरीके की फ़ोटो वगैरह और बहुत सारी जगह है, तो बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ रुकने में भी। फ़ोटो शूट वगैरह सभी लोग जब भी आते हैं ना तो सब कोई करते हैं, क्योंकि मूर्ति वगैरह और गार्डन वगैरह है ना तो बहुत ही अच्छा लगता है और बच्चों को खेलने के लिए भी बहुत ही अच्छा है। तो ऐसी होटल ना बहुत कम मिलती है, लेकिन ये हाईवे पर ही है, तो इसलिए सारी व्यवस्था यहाँ करके रखी है। तो बस अब चलते हम लोग सीधे अंदर। ये देखिए भाई, हम लोग आ गए हैं अंदर और अंदर का भी लुक ना बहुत ही अच्छा लग रहा है। और बहुत अभी सुबह का समय मतलब लगभग एक से डेढ़ बजा है, वैसे ज़्यादा समय नहीं हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर ज़्यादा भीड़ भी नहीं है। शाम के समय में मतलब पाँच बजे के बाद में तो बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है, यहाँ तक कि टेबल भी नहीं मिलते हैं। लेकिन अभी हम लोग दिन में ही आए हैं, इसलिए मैंने दिन का ही आप लोगों को बताया। तो ये वाकई में बहुत ही सुंदर अच्छी होटल दिख रही है, तो सोचा कि यहीं पे जाना चाहिए। वैसे इसके पहले भी हम लोग एक दो बार यहाँ पर खाना खा चुके हैं, इसलिए हमारे लिए कोई नया तो नहीं है, लेकिन फिर भी आज मुझे आप लोगों से शेयर करना था, इसलिए मैं आपको पूरा वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए अब हम लोग जा रहे हैं अंदर की ओर और, और ये देखिए अंदर भी बहुत बहुत ही सुंदर लग रहा है। और अभी फ़िलहाल ज़्यादा तीन या चार ही टेबल आ, मतलब लगे हुए हैं, भरे हुए हैं, बाकी तो अभी पूरा खाली ही है। तो जब खाली रहता है ना तो अपनी मर्ज़ी से हम लोग बैठ सकते हैं इतने टेबल पे। तो बस हमने भी सोचा यार ज़्यादा अंदर भी नहीं जाना है और ज़्यादा पीछे भी नहीं, बीच में रहो, फ्रंट में रहो तो बहुत ही अच्छा रहता है। तो यहाँ हम लोग फ्रंट में ही बैठ गए हैं। और ये देखिए अंदर का भी लुक कुछ इस तरीके से है होटल का, बहुत ही सुंदर दिख रहा है। और बस जैसे ही हम लोग पहुँचते हैं कि वहाँ पे जो वेटर लोग रहते हैं उन लोग आर्डर के लिए आ ही जाते हैं, लेकिन भाई थोड़ा सा रिलैक्स तो होना ही पड़ता है। तो हमने यहाँ पर सबसे पहले सब्जी और रोटी का आर्डर दिया था और यहाँ बोला था कि भाई वेज करी मिलेगी, वेज करी, लेकिन यहाँ जब देखा ना, जब सामने आया तो ये तो वेज के नाम से भी पूरा बकवास ही लग रहा था। लेकिन क्या करें, मजबूरी थी, मंगा लिया है तो खाना ही पड़ेगा। बिल्कुल भी टेस्टी नहीं था। कभी-कभी होता है ना कि हम लोग घर में भी खाना बनाते हैं तो टेस्टी नहीं लगता है। फिर अब उसके बाद में खाना तो हमने सब्जी रोटी तो जैसे तैसे खा ही ली और उसके बाद फिर थोड़ा सा दाल चावल मंगाया, क्योंकि दाल चावल के बगैर तो पेट ही नहीं भरता है, चाहे घर में हो चाहे फिर बाहर हो। तो ये देखिए दाल चावल थोड़ा सा ठीक लगा हमें, तो हमने दाल चावल तो पेट भर के खा ही लिया, और लेकिन रोटी सब्जी में मन नहीं भरा था, लेकिन खाना ही पड़ा भाई, पैसे देकर अगर हम लोग खरीद रहे हैं तो खाना ही पड़ता है। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों ने खाना वाना खाने के बाद में फिर निकल गए अपने रास्ते से, क्योंकि अब हमें पहुंचना है घर और वहां से भी हमें लगभग दो घंटा लग ही जाएगा घर पहुंचने के लिए। तो दोस्तों आज का जो मेरा Return Vlogs था आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि काफ़ी समय हो गया था मैंने Return Vlogs आप लोगों के साथ में शेयर नहीं किया था। तो मुझे लगा कि आज का vlog तो आप लोगों को बहुत ही बेस्ट लगने वाला है। Thank you दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही एक न्यू vlog के साथ में। Bye bye.